नमस्कार, आप देख रहे हैं dainik sathi haryana। मैं हूं आपके साथ आपका साथी अमित विश्वकर्मा। साथियों, हरियाणा में एक अक्टूबर को होने वाले विधानसभा के आम चुनाव में प्रदेश के लोग कौन होगा प्रत्याशी टकटकी लगाए देख रहे हैं। कयासों एवं अफवाहों के बाजार भी गर्म हैं, लेकिन इसके इतर सबसे बड़ी उत्सुकता गुरुग्राम सांसद केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत सिंह को लेकर भी है, खासकर अहिरवाल में। लेकिन अब इसका करीब करीब पटाक्षेप हो गया है। लोकसभा चुनाव के बाद छठी बार सांसद बनने के बावजूद राज्यमंत्री बनाए जाने से नाराज चल रहे राव के तेवर पूरी तरह से तलख दिख रहे थे। इसी का परिणाम था कि गुरुग्राम में आयोजित चुनाव समिति की बैठक में जब राव से आरती कहां से चुनाव लड़ेगी यह सवाल पूछा गया तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। इतना ही नहीं, किसी भी सीट से अपने प्रत्याशी का नाम नहीं दिए जाने की बात भी सामने आई। वह स्वतंत्र रूप से दक्षिण हरियाणा की तमाम सीट पर फ्री हैंड चाह रहे थे। अब बताया जा रहा है कि राव ने सीधे तौर पर आठ सीट मांगी थी। विश्वास सूत्रों की माने तो बीजेपी छह सीट देने को तैयार हो गई है। इनमें महेंद्रगढ़, rewari व गुरुग्राम जिले की छह सीट शामिल हैं। विश्वास सूत्रों के मुताबिक अटेली, कोसली, पटौदी, rewari, बावल व सोहना सीट बताई जा रही। वहीं गुरुग्राम विधानसभा सीट से भी राव अपने समर्थक को चुनाव लड़ाना चाहते हैं। वहीं rewari सीट पर भी कुछ हद तक पेच फंसा हुआ है। राव अपने समर्थक को यहां से टिकट दिलाना चाहते हैं। वहीं पार्टी पुराने भाजपाई को चुनाव लड़ाना चाह रही है। हालांकि सूत्रों की माने तो rewari सीट का पेच भी काफी हद तक सुलझा लिया गया है। अब मामला कुछ हद तक गुरुग्राम पर अटका हुआ है, लेकिन काफी हद तक राव मान गए हैं। वहीं बावल आरक्षित विधानसभा सीट पर संघ व संगठन की पसंद दो बार से लगातार विधायक कैबिनेट मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल बताए जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो राव का भी बनवारी को आशीर्वाद प्राप्त है। हालांकि सूचना यह भी सामने आई कि राव की ओर से अन्य दो नाम भी सुझाए गए हैं। ऐसे में कुछ भी हो, सूत्रों के हवाले से जो खबरें सामने आ रही हैं उससे स्पष्ट है कि जिस तरह से आरती राव के कांग्रेस में जाने की अटकलें लगाई जा रही थी उस पर पूरी तरह से विराम लगता हुआ दिखाई दे रहा है। आरती का कोसली या फिर अटेली से चुनाव लड़ना तय है, क्योंकि ये दोनों सीट राव के खाते में ही बताई जा रही हैं। ऐसे में कुछ भी हो, टिकट के ऐलान से पहले तमाम दावेदारों की धड़कनें जरूर बढ़ी हुई हैं, क्योंकि समय के साथ राजनीतिक परिस्थिति भी बदलती रहती है। ऐसे में कब किसकी टिकट कट जाए और किसको मिल जाए, घोषणा तक शत प्रतिशत कुछ कहा नहीं जा सकता। नमस्कार।